Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys, इस video में जो बात करेंगे mala d tablet के बारे में बात करेंगे। ये mala d tablet जो बहुत ही कॉमन इस्तेमाल में लाने वाली दवाई होती है और ओरली कॉन्ट्रासेप्टिव मेडिसिन होती है, यानी प्रेगनेंसी को रोकने के लिए इस टेबलेट को दिया जाता है। बहुत सस्ती होती है, इसका स्ट्रिप कुल पाँच रुपये का मार्केट में मिलता है और ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल में लाई जाती है। बहुत पुराने टाइम से इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। mala d tablet जो होती है, इसके बारे में पूरा डिटेल में बताएंगे गाइस, कितनी टेबलेट होती है, कैसे ये काम करती है और क्यों इस्तेमाल में लाई जाती है और क्या साइड इफेक्ट होते हैं, किन दवाइयों के साथ में इसको नहीं लेना होता है। तो चलिए गाइस, बिना देरी के शुरू करते हैं वीडियो। गाइस, आज जो हम बात कर रहे हैं mala d tablet के बारे में बात कर रहे हैं। mala d tablet जो होती है डेज मेडिकल कंपनी की होती है। इसके अंदर जो होती है एक स्ट्रिप में अट्ठाईस टेबलेट होती है, यानी पूरे अट्ठाईस टेबलेट होती है। एक महीने तक लगातार इस टेबलेट को देना होता है। ये अट्ठाईस टेबलेट का एक स्ट्रिप जो होता है वो पाँच रुपये का मिलता है, सिर्फ पाँच रुपये का मिलता है मार्केट में। अब इसके अगर कंपोजिशन की बात करें, इसके अंदर क्या क्या पड़ा होता है, इसके अंदर तो लिवोनोर गैस्ट्रोल होता है, इसके अंदर इथेनाइल एस्ट्राडायोल होता है, इसके अंदर जो होता है फेरस फ्यूमरेट होता है सिक्सटी एम जी। तो इस, ये इन तीन कंपोजिशन से मिलकर बना होता है। महिलाओं के अंदर नेचुरली एक हार्मोन बनता है, उस हार्मोन को ये कॉपी करते हैं और ये क्या करते हैं, ये जो कंपोजिशन है, अगर जो प्रेगनेंसी होती है तो प्रेगनेंसी को कंसीव नहीं होने देते हैं, जैसे कि प्रेगनेंसी से कंसीव होने से बचाते हैं। ये टैबलेट लगातार खानी पड़ती है, जब तक इस टैबलेट को खाते रहते हैं प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है। अगर इसे कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करें, कब कब इसको नहीं देना होता है, अगर प्रेगनेंसी है तब नहीं देना है, क्योंकि प्रेगनेंसी से बचाव के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। अगर किसी को किसी भी टाइप का कैंसर तब भी इस टैबलेट को नहीं दिया जाता है। शुगर वाला अगर मरीज हो तो उसको भी नहीं दिया जाता है। बीपी अगर बढ़ा रहता है तो उसको भी नहीं दिया जाता है। कोलेस्ट्रॉल वाले पेशेंट को भी नहीं दिया जाता है। अगर किसी को लीवर और किडनी की बीमारी होती है तो उसको भी नहीं दिया जाता है। अब इसके जनरल से साइड इफेक्ट आते हैं, जैसे कि हेडेक, सर में दर्द वगैरह हो सकता है, उल्टी जैसा मन हो सकता है, मूड चिड़चिड़ा हो सकता है और पेट में दर्द भी हो सकता है। लेकिन ये mala d tablet जो होती है लगातार खाई जाती है, यानी अट्ठाईस टेबलेट होती है, पूरे महीने तक खाई जाती है। पीरियड के बाद से इसको स्टार्ट करना होता है, अट्ठाईस दिन तक लगातार खाना होता है इस टेबलेट को। तो ये गाइस मैंने बताया आपको mala d tablet के बारे में, जो कि बहुत ही सस्ती आती है मार्केट में, इससे सस्ती कोई टैबलेट नहीं मिलती है। तो होप गाइस आपको पूरा समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ मिलेंगे हम अगली video में।